योति ती सक्क्याशि बैसाक पुलइब कि दिन और क्या सभीय का निरमान रहने वाला है क्या इस दिन भधक्र का साया रहे गा या मिट से प्रारम हो जाएगा और 23 मई संध्या 6 बच करके 42 मिट तक रहेगा तो उद्या तिथी को मान करके पुर्णिमा का जो है दान वगरे जोगी करना है पूजा करना है वो 23 मई को कर सकते हैं उस दिन घुरुवार है बैसाख पुर्णिमा के दिन ही महात्मा बुद्ध का प जाता है तो इस बार बैसाख मां जो है सरवार्थ सिद्धी अमर्थ सिद्धी जोग सीवयोग के साथ गुरुवार को 23 मई को जो पुर्णिमा लग रहा है बुद्ध पुर्णिमा उस दिन भद्रा का साया रहेगा लेकिन शो बच करके 29 मिनट में भद्रा समाप्त हो जा रहेगा भद्रा मर्ति लोग में लिवास करता है इसलिए उस समय तक कोई सुभकाम नो करें च्छोबच के 29 मिनट के बाद जब सुल्य उदय हो जाए तो उद्रिया दित्धी में पुर्णिमा का कार्स्क्रम करें उस दिन विशेश लूप से भगवान लक्ष्वी नारा की पूजा होती है और लक्ष्वी नारायन को प्रसंद करने से आपको धन बैभव की कमी नहीं होती है घर में साहंती होती है उस दिन अविशेख का भी बहुत बड़ा महत्व है सीव जी का पूजन करके अविशेख भी करें तो आपको सुख और सम्रिद्धी भरपूर मिले अविशेख रही होती है की और सम्रिद्धी नाराय श्मर प्रसंद करो में मत्रीज